तुम्हारे डैडी के मर्जी के खिलाफ हमारा इस तरह से और मिलना क्या करो कुछ समझ भी नहीं आता कुछ करने की जरूरत नहीं है हम जैसे मिलते आया हैं मिलते रहेंगे फिर भी जरी, आखिर वो तुम्हारे टैडी है, तुम्हारे लिए जरूर कुछ और सोच रखा होगा सोचने दो पुरा मतमाना जरी, मैं नहीं चाता मेरी बज़े से तुम्हें कोई परिशानी उठानी पड़े और फिर, ये भी तो सच है, कि मैं एक मामूली घर का लड़का हूँ फिरोज, तुम मुझे प्यार करते हो लेकिन जरी, सिर्फ प्यार से तु सब कुछ नहीं होता तुम बड़े घर की लड़की हो, तुम्हारे डैडी जरूच तुम मुझे प्यार करते हो फिर मेरे कॉलेज के यही आख्री साल है, यह के बाद और पढ़ भी नहीं पाउंगा पता नहीं कब, किसी नौकरी मिले, और फ्रोस, तुम मुझे पयार करते हो पयार तो करता हूँ, जरीन, बहुत पयार करता हूँ, लेकिन पयार करते हों ना पर जरीन तुम तुमसे मिला था प्यार कुछ अच्छे नसीब थे हम दिनों आमीर थे जब तुम करीब थे जरीन प्यार का मिल जाना ही तो सब कुछ तुमसे मिला था प्यार कुछ अच्छे नसीब थे हम दिनों आमीर थे जब तुम करीब थे तुमसे मिला था प्यार कुछ अच्छे नसीब थे हम दिनों अमीर थे जब तुम परेब थे सुनओ जरी जिनदगी सिर्फ लंगे कि और हिंज जी की में चाला हटा के चाला हटा के तेरी हथेली से पियेंगे वो खाहिशे अजीब थी सपने अजीब थे तुमसे मिला था प्यार कुछ अच्छे नसीब थे हम दिनों अमीब थे जब तुम परेब थे ये सब तो ठीक है लेकिन मैं एक बात पुछता हूँ पूछेंगे एक बार कभी हम तुमसे रूट कर हम मर गए हम मर गए हम मर गए अगर को आप कैसे जिएंगे वो का हिशे अजीब थी सपने अजीब थे जीने को तेरी प्यार की दौलत मिली तो थी जब तुम नहीं थे उन दिनों हम भी खरीब थे तुमसे निला प्यार कुछ अच्छे नसीब थे हम दिना मीर थे जब तुम खरीब थे